नमस्कार विक्त्रों आपकी सर्क्लासिस में आप सभी का स्वागत है आज लसो और मसद से मिस्त्रित कोश्चन है देखेंगे ये पार्ट जो है सात्मा है हमारा पहला कोश्चन का सुभाग कर रहे हैं दो दी गए संख्याओं का लगुत्तम समापोवर्थिया उन्हें संख्याओं के महत्तम समापोवर्थि से इच्छा गुना है यदि दोनों में छोटी संख्या च्छ हो तो दूसरी संख्या क्या होगा तो आईए देखेंगे हैं इसमें छोटी संख्या दिया है कितना छोटी संध्या आपका दिया है छह है इसका जो मसा बन रहा है क्या होगा लेकिन इस बता रहा है कि इसका जो लसा बनेगा वो मसा का कितना पुना है तो मसा का ये छह गुणा इसका लसा होगा ये आपको दे चुपा है आपसं के तुरू यह स्कुष्चन में बहुत बड़ा नंबर नहीं दिया है आपसं के तुरू तुरंत इसको साल करने का प्रयास करेंगे अगर 15 लेंगे 18 लेंगे यहां 9 है यहां 12 है चार आपसं दिया है अगर 15 और यहां देखेंगे 15 और यहां बनेगे तो यहां मसद इतना इन दोनों का बनेगा तो मसद इन दोनों का देखा जाए तो यहां मसद बन सकता है तुर्ण दोनों का मसद इतना होगा तो मसद के आपका कितना मिल जाएगा तीन मिल जाएगा आइसमे छो का बना चाहिए तो लसब जाएगा का बागा उनों का भाग मत जाएगा तो नौ का दो उना करेंगे अठारा इंदर अठारा इंदर बन रहा है तो इसलिए इसका भीकल्प तीसरा इंपुट इस सही है आके हैं अग्रे नंबर में चर्चा करते हैं कि अगला कोशन क्या है अग्रा कोशन देखते हैं दो संख्याओं का महत्तम समाप वर्तक च्छानवेरों का महत्तम समाप वर्तक बारोस च्छानवेर है दिन में एक संख्या 864 तो दूसरी संख्या कितनी होगी आईए देखते हैं कि आप जानते दियोंगे कि इसका सर्वुला क्या होता है कि पहली संख्याओं में दूसरी संख्या बराबर लशब गुड़े क्या होता है मसर ये का लिला होता है इसमें सन्हसें में दिया गया है कि दो संख्याओं का महतम समाक अबर तक चानवे और लगुतम समाक अबर तक than 1290 इसमें कर रहा है यदि उतमे से एक संख्या, 1 संख्या शानवी और 864 हो तो कह रहा है कि ये दूसरी संख्या क्या होगी तो आई ही देखते हैं, दूसरी संख्या बराबर हम देख सकते हैं, 1200 चांदे पर एक चांदे, आप बटे में कितना होगा, 864. अब देखेंगे इस चांदे का टेवल अगर पढ़ना चाहते हैं, तो कितना बार पढ़ेंकि, 1400 चांदे की 24 आ जाएगा, तो आप कहेंगेगे, छोका कितना बार टेवल पढ़ेंकि लच मिचा राता है, न चुक चांदे इसका मतलब 9 बार में बढ़ जाएगा. अन्नु से इसमें भाग रहेंगे नवे कम नव ती मजेगा न चवु को चछतीस ती मजेगा न चवु को चतीस इसका मतलब दूसरी संधिया आपका कितनी हो जाएगी 144 इसका खरेक इंसर होगा दोड़ी वाला विकल आपका बिलकोई सही होगा आते हैं अगरे नमबर पे चर्चा करते हैं कि आगला कोश्चन पूश्चन वही है दो संधियाओं का लगुत्तम समापवर्तक 2089 है और उनका महत्तम समापवर्तक 87 है तन्नुसार यदिपुर में एक संधिया एक सो नमास्ति हो तो दूसरी संधिया कितनी होगी सेम पे उस सेम पोश्चन खी बोल दिया कि यह सुत्र आपका कि काम करेगा पहले संधिया में दूसरी संधिया बराबर लगुत्तम समापवर्तक कितना है तो 2089 है अमहत्तम समापवर्तक दे दिया है कि 27 है इनमें से एक संधिया दिया है कि 189 है तो दूसरी संधिया क्या होगी तो आईए देखते हैं कि दूसरी संधिया क्या होगी तो यहां से स्तात का टेवल इतना वार पढ़ें कि लाश्ट में नव आ जाया तो आप पहेंगे स्तात साते हों चास अस्तात दुने चौदा और चार अठारा होगा तर नवा स्तात बार में यह कड़ जाएगा अस्तात से इसको भाग देकर बदा दी है इसलिए इसका दूसरी संधिया जो होगी दो संतान पेर चौदा भी कल्क बिल्कुल आपका सही होगा आते हैं अगले नूंबर कोश्चन पे की अगला नूंबर कोश्चन क्या है उस पे भी हूँचर्चा करते हम अगला नमबर क्वेश्चन है यदि दो अविब्यक्तियों का अलगुत्तम समापवर्तिय और महत्तम समापवर्तिय क्रमसवाग एक सी स्वायर प्लस छे एक्स प्लस आठ और दूसरा ब्रेकेट में दिया है एक्स प्लस बन और एक्स प्लस बन है और एक अवियक्ती x squared plus 3 x plus 2 है तो दूसरी अवियक्ती क्या होगा तो आजिए देखते हैं same question वही है इसमें भी वही चीज़ है कि यहां पहली संध्यादे दूसरी संध्याद बरावर क्या होगा less of अगने क्या होगा मसभ यही के आपको दिया है कि दो अर्गयक्तियों का लगुत्व समाथ वरतिय था महिसमे वरतिय, जिब लगुत्तम कहा है तो पारा नमब यहां देख से है और इसने महित्यम्य समाथ और दूसरी बार ऑब है तो दूसरी बार यहां मुहित्त समा फ़क्ते दिया है X plus 1 अ इसमें कहता है कि एक आविव्यत्ती कितना है तो यह इँपला आविव्यत्ती दिया है X prior plus इतना है 3 X plus 2 है अ दूसरे के बारे में कहरा है तो दूसरा क्या बुसकता है तो आई देखें कि दूसरे पी बारे के कैसे की बता करते हैं कि सबसे पहले कुछ ऐसा नंबर कामन भिया जाए कि दोनों में कुछ come KYU कमन भी वो 2 है वो count experiencesウe जोड़ देगे यहां को 2 होगा तो 2 हम देखे कि फेर्क्तर बुटा करेंगे अधर 2 होजाएगा तो इसको हम क्या दिख सकते हैं तो थोड़ा सा विचार करेंगे तो आप गुड़न खंड पे अगर विचार करेंगे तो पूस्चन बहुत लंबा होगा लेकिन गुड़न खंड भी क्वेश्चन पे आता है उसाथ तरीके से करिए क्या करना है कि यहां x square है x ना मतलर x plus यहां 2 एक गुड़न खंड हो जाएगा और फिर यह जो है x plus 1 इसका गुड़न खंड दूसरा हो जाएगा इसका गई क्ता होगा अब यहां दूसरी संख्या बरावरी अब इसको अगर लिखना चाहेंगे तो 8 है, इसका गुड़ा अगर 8 को हो जाएगा, प्लस अगर जोड दिया जाएगा उच्छह हो जाएगा तो यहां से इसका मतलब क्या होगा? तो आप कहें कि यह प्लस है तो X के साथ X प्लस वू लेगे आए X के साथ X प्लस प्लस चार लेगे तो यहां तक इसनी संभावना को पता है अब देखेंगे यह क्या है, x प्लस यहाँ 1 है, अब multiply क्या करेंगे, x प्लस यहाँ 1 है, अगर multiply भी नहीं लिखेंगे, तो यह multiply खुद है, तो x प्लस 1 से x प्लस 1 को काट देजिए, x प्लस 2 से x प्लस 2 को हटा देजिए, तो दूसरी संख्या अबरावर क्या होगा, तो यहाँ देखेंगे, तो x में x का गुणा करेंगे मेरे रहाई, तो x इस्वायर होगा, चाल में एक जोड़ देंगे, तो यह तो 5 बनेगा, और x ह है, तो x इसके साथ लगा लीजिए, और यहाँ देखेंगे, प्लस क्या होगा, तो प्लस में देखेंगे, तो ऐसा इन दोनों का खंड करेंगे, प्लस में क्या आएगा, तो आप कहेंगे, कि इसका खंड करेंगे, तो यहाँ चार आएगा, तो यहाँ से देखेंगे, कि इस इसका answer क्या हो सकता है? X square plus 5X plus 4 जो की बहना विकल्ट इसका विकल्ट सही है A number आगे question देखते हैं कि अगला question क्या होगा है? हम मिन करते हैं कि जबर आपको ये class समझ में आया हो आते हैं अगले number question पी question में तीन भिन संख्याओं का लगुत्तम समापवर के 120 है ततनुसार उन में से कौन सी संख्याओं संख्याओं की महत्तम समापवर तक नहीं हो सकती तीन संख्याओं का लगुत्त दिया हुआ है कितना 120 इसको आफ़न से छटाक से मार दीजिए 8 है 12 है 15 है और दिया है 25 है 15 नहीं दिया है यहां 26 दिया है अबसर ये आउपका संख्या दिया हुआ है कहारा इसमें से कौन सा नहीं होगा तो आठ का भाग लग जाएगा 15 वाठ है 120 12 का भाग लग जाएगा 110 24 का पांच उना 120 लेकिन 25 का भाग नहीं लगेगा अगले नंबर विचर चाहते हैं कि अगला नंबर क्वेश्टन क्या गराता है अगला नंबर क्वेश्टन है दो संख्याओं का मापतम 23 सताओं के लसब के अन्य दोड़न खंड 13 और 14 है उनमें से बड़ी संख्या क्या है तो आहें देखते हैं इसमें ली कह रहा है कि मासा कितना है तो मासा आपका दिया है 23 है अल्लासा दिया है इसका दो गुड़न खंड दिया है एक 13 दिया है और 14 दिया है जो भी नंबर रहेगा वो मासा उसमें कामन जवूर रहेगा इसलिए स्टेश में 14 का गुड़ा करेंगे तो जो बड़ी संध्या देखा जाए तो क्या होगा तो यहां बड़ी संध्या लेकर इसका जवाब दे सकते हैं जो की 322 चौथा विकल आपका बिल्गुल सही है आते हैं अगरे नुम्बर कोश्चन के और कुश्कों भी हम देखते हैं कि वो कोश्चन क्या है अगरे नुम्बर यहां कोश्चन है दो संध्याओं का मसः तेरा तथा लसः चार सो बच्पन है यदि उनमें से इनमें से एक संध्या 75 और 125 के बीज में इस्तिक हो तो वह संध्या क्या है तो आए दो संध्याओं का मसः और लसः दिया है मसः आपका दिया है तेरा और लसः दिया है लगुत्तम समाब अबर तक दिया है चार सो बच्पन है अगर रहा है एक संध्या उसमें जो है 75 और 125 के बीचो बीच है तो इसमें क्या बीचो बीच बोले है कि एक संध्याओ आईए देखे हैं इसका भी जवाब आप ये फर देदेगे आपसंसे कैसे आपसंसे देएए तो आपसंसे में 78 है 104 है और एक एक क्याने है एक सबोश्श्टन थे तो आईए देखिए इन दोनों के बीच में क्या पढ़ रहा है सभी के सभी नंबर इन दोनों के बीच में पढ़ गए अब इससे फैसला नहीं होगा अब इन दोनों में फैसला लेने की की सकते होगा जगर 13 से भाग देने मसा जब है तो सम्मे कामन होगा तो 13 का भाग सम्मे लग गएगा तो इसका मतलब की सम्मे इसका भाग चला जाना चाहिए वही नंबर होगा तो यह आठ का टेवर कभी की जिवन में पढ़ते पढ़ते रट जाएंगे लेकिन पाँच कभी लाज्ट में काई नंबर देगा यहां सम्म नंबर है तो सम ही आएगा चार का टेवर कभी पढ़ेंगे पाँच कभी लाज्ट में आएगा नहीं अब दो डिसीजन होता है कि यह भी सम्मे तो भी सम्म ही वागा होगा तो आप देखेंगे तो इसका अगर 4 बार टेवर पढ़ेंगे एक सो सतरह का चार गुना 475 पढ़ेंगे तो सतरह चोपाड़ सट मने 468 हो जाए तो 455 है तो बिकंप नंबर इसका इसरा विल्कुल सही होगा इसलिए इसका तीसरा बिल्कुल सही है इसी के साथ मेरा आज का ये क्लास सुमापत होता है अगर ये क्लास आपको समझ में आ रहा है तो हम उमेंद करते हैं कि जरू मेरा क्लास ये आगे से आगे आप बढ़ाने का प्रयास करेंगे धन्द